Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Ruby Trichy Warrior versus Nellai Royal Kings TNPL match जो खेला जाएगा त्रिवन वैली में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सब पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो अगर हम बात करें वेन्यू की, so Indian cement company ground में मैच खेला जाएगा त्रिवन वैली में। और अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ में कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो यहां पर इस वेन्यू पे 60 मैचेस खेले गए हैं और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहा है वो एक सौ तिरपन का रहा है। और चेजिंग टीम और यानी कि टॉस बहुत क्रूशियल नहीं रहा है क्योंकि चेजिंग टीम और बैटिंग फर्स्ट करते हुए ऑलमोस्ट जो है सिमिलर रेशियो रहा है। तो यहां पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो टीम जो है पहले बैटिंग करती है लगभग एक सौ पचास रन तक का स्कोर जो है वो खड़ा कर सकती है। अब क्योंकि ये ग्रुप स्टेज में इस मैच में काफी चेंजेस हो सकते हैं क्योंकि यहां पर जो है टीम्स ऑलरेडी क्वालिफाई हो चुकी हैं, ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुकी हैं, तो ये वाला जो मैच है वो एक डेड रबर की तरह है कि यहां पर जो है काफी चेंजेस हो सकते हैं। बट रूबी ट्रिची वॉरियर की तरफ से गंगा यहाँ पर राजू ओपन करेंगे टी सरन के साथ, फेरेरियो हैं, फिर यहाँ पर एंटनी दास हैं, के राजकुमार, रवि राजकुमार, विनोद आपको खेलते हुए नजर आएंगे, गॉडसन है, सिलम्ब्रसन है, के ऐश्वरन और यहाँ पर डेविडसन आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अगर हम बात करें नेल्लाई रॉयल किंग्स की तो अरुण कार्तिक ओपन करेंगे श्री रंजन के साथ, फिर यहाँ पर राजा गोपाल हैं, अजितेश हैं, यहाँ पर ईश्वरन हैं, सोनू यादव, हरीश, सूर्य प्रकाश, पोइजा मोइजी, एस मोहन प्रसाद और संदीप वॉरियर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। पहले अगर हम बात कर लें रूबी ट्रिची वॉरियर की, तो छह मैच खेले और सारे के सारे हारे हैं। देखो जब ऐसा मैच आता है कि यहां पर अगर आप पिछले कुछ मैचेस देख रहे हैं उसमें बैटिंग ऑर्डर भी चेंज हो रहा है, आ, क्योंकि अब ये लास्ट लीग के मैच है ना और ऑलरेडी जो टीम्स है वो क्वालिफाई कर चुकी हैं, तो ऐसे मैचेस जो है इन्वेस्टमेंट के लिए जो है रिस्की रहते हैं, तो इन्वेस्ट कम करो, ग्रैंड लीग पर ज्यादा फोकस करना है, ये मेरी सलाह रहेगी आपके लिए इस मैच के लिए। यहाँ पर श्री यहाँ पर गंगा श्रीधर राजू ओपन करेंगे। पांच मैच में जो एक सौ अड़सठ है हेड टू हेड में और रिसेंट मैचेस के पॉइंट्स अच्छे हैं, पिचानवे, बारह, उन्नीस, उनतीस, अस्सी, तेरह, चौसठ, सो टाइम टू टाइम जो है पॉइंट्स अच्छे दिए हैं, तो एक अच्छे पिक आपके लिए स्मॉल लीग में बन जाते हैं। इवन कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप ट्राई कर सकते हैं इस मैच में। फिर आएंगे टी सरन। टी सरन जो है आ, क्योंकि ओपन कर रहे हैं प्लस विकेट कीपिंग का भी एक ऑप्शन रहता है, सो बाईस और अट्ठारह पॉइंट दिए हैं जो कि एक डिसेंट पॉइंट्स हैं, तो ट्राइबल ऑप्शन रहेंगे स्पेशली ग्रैंड लीग में। इवन स्मॉल लीग में अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। फिर आएंगे डेरल फेरेरियो। फेरेरियो जो है इंपॉर्टेंट प्लेयर है टीम के लिए, एक मैच खेला है उसी में जो है साठ रन बनाए हैं हेड टू हेड में। रिसेंट मैचेस में अच्छा स्कोर किया है, मतलब पॉइंट्स दिए हैं तिरसठ, छब्बीस, तिरपन, छियासठ, बावन, अट्ठारह सौ, लगभग कंसिस्टेंट प्लेयर है। तो ऐसा जो प्लेयर है जो आपको कंसिस्टेंटली पॉइंट दे रहा है, आप उसको वाइस कैप्टन स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं। एंथनी दास आएंगे, ये सीजन बिल्कुल बेकार गया इनका, अगर आप देखें दस, तीन, सत्तावन, बारह, बीस, इक्कीस, तो ज्यादा अच्छा सीजन नहीं गया, लेकिन ये प्लेयर अच्छे हैं, अच्छा ऑलराउंडर है और अच्छा करने की क्षमता रखता है। हेड टू हेड में चार मैच में चार विकेट और छत्तीस रन है। सो ग्रैंड लीग पर्पज से अगर आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में रिस्क लेना चाहें तो आप एंथनी दास को कंसिडर कर सकते हैं।
फिर आएंगे के राजकुमार, दो मैच खेले हैं इस सीजन, ग्यारह और तीस पॉइंट दिए हैं। स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे, सो स्मॉल लीग में आप अवॉइड कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में अगर आप मल्टीपल टीम्स लगाते हैं तो एक आधी टीम में ट्राई किया जा सकता है। फिर आएंगे रवि राजकुमार। राजकुमार का जो है स्टार्टिंग अच्छा रहा, बावन चौबीस बासठ, लेकिन पिछले तीन मैच से जो है कंप्लीट फ्लॉप रहे हैं। और ये एक ऐसा खिलाड़ी है हेड टू हेड में ठीक है, तीन मैच में पांच विकेट निकाले हुए हैं। देखो ये थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेता है, थोड़ी बहुत बॉलिंग करता है। सो अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है ना, उस केस में ये ज्यादा इफेक्टिव रहते हैं, क्योंकि इनकी बॉलिंग के कंफर्म रहता है कि चले यार एक से दो ओवर उस टाइम करेगा। सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग के कई बार होता है इनके बॉलिंग जो है वो आती ही नहीं है, और फिर यहां पर जो है थोड़ी बहुत बैटिंग करते हैं। तो अगर आपको इनको रवि राजकुमार को ट्राई करना है तो पहले बॉलिंग अगर इस टीम की पहले आती है तो ट्राई कर सकते हो। विनोद एस ज्यादा कुछ खास किया नहीं है, सो ज्यादा ध्यान देना ही नहीं है। गॉडसन एक ऐसा खिलाड़ी है जिसको आप ट्राई कर सकते हैं, चौंतीस, पांच और इक्यानवे, तीन मैच में डिसेंट पॉइंट्स इन्होंने दिए हैं, अच्छा कर सकते हैं। सो गॉडसन एक ऐसा खिलाड़ी है जिसको आप स्मॉल लीग में कंसीडर कर सकते हैं। सिलम्बरसन की बात करें, हेड टू हेड में एक मैच खेला, विकेट नहीं निकाला है। लास्ट दो मैच से फ्लॉप चल रहे हैं, आठ सात, लेकिन उससे पहले जो है एक एक विकेट निकाल के आ रहे हैं, तो डिसेंट पिक बन सकती है बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। के ईश्वरन इंपॉर्टेंट रहेंगे, जब से जो भी मैच खेला है लगभग हर मैच में दो दो विकेट निकाले हैं। एक मैच में नहीं मिला था, लेकिन उससे अलावा जो है मोस्टली दो विकेट निकाल लेते हैं, तो एक आपके लिए अच्छी पिक बन जाती है। डेविडसन, डेविड का सन का सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन ये आपके लिए गेम चेंजर पिक बन सकती है। एक ही मैच जो खेला है इस सीजन उसमें सैंतीस पॉइंट दिए हैं, हेड टू हेड में एक मैच में जीरो विकेट, लेकिन ये खिलाड़ी ना डेथ बॉलर है, मलिंगा टाइप एक्शन, और यहां पर जो है डेथ में बॉलिंग करता है ये। तो अगर इस टीम की पहले बॉलिंग आती है तो डेविडसन जो है बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आपके लिए एक डिफरेंशियल खिलाड़ी इस मैच के लिए साबित हो सकता है। डेथ बॉलिंग की बात करें, डेविडसन है और ईश्वरन है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, जी राजू, फरेरियो, ईश्वरन और डेविडसन। अब बात करते हैं यहाँ पर इस मैच में होने वाला है दस हजार रुपए का फ्री गिव अवे। कहां पर होगा? होगा Vision11 ऐप पे। डेली फ्री गिव अवे होते ही हैं, लोएस्ट एंट्री फीस आपको मिल जाती है। तो Vision11 ऐप अगर आपके पास नहीं है तो जल्दी से डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, बोनस बेनिफिट आपको मिल जाएंगे। बात करते हैं नेल्लाई रॉयल किंग्स की, क्वालिफाई कर चुकी है, छह में से जो है चार मैच जीते हैं, थर्ड पोजीशन पर है, अच्छा कर रही है इस सीजन। अरुण कार्तिक यहां पर जो है ओपन करेंगे, अच्छा सीजन जो है वो रहा है इनका, ठीक ठाक रहा है। पचपन एक मैच में डेढ़ सौ, फिर दो नौ आठ सत्तर, सो प्लेयर अच्छा है और अच्छी कैपेबिलिटी है इस खिलाड़ी में, तो भाई कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। हेड टू हेड में भी डिसेंट रिकॉर्ड इनका रहा है। श्री, श्रीरंजन की बात करें तो ज्यादा कुछ खास नहीं किया है, ग्यारह बत्तीस इक्कीस उन्नीस तैंतीस तेईस, लेकिन ये ट्राइबल ऑप्शन रहेंगे क्योंकि ये ताबड़तोड़ खिलाड़ी है, जब चलता है तो अच्छा पिटाई जो है आपको चालीस पचास पॉइंट की दे सकता है। और बॉलिंग ये करते थे लेकिन इस सीजन बॉलिंग नहीं कराई जा रही है। रीजन है क्योंकि ऑलरेडी इंपैक्ट प्लेयर का रूल आ गया, जिसकी वजह से जो थोड़ी बहुत बॉलिंग करते हैं ना बॉलर्स एक एक दो दो ओवर, उनकी उतनी जरूरत पड़ती नहीं है। राजा गोपाल बढ़िया खिलाड़ी हैं, इकतीस बारह और तिरसठ पॉइंट दिए हैं। तो अगर आप खेल रहे हो dream11 पे तो आप एक्स्ट्रा बॉलर के साथ जा सकते हैं, बट अगर आप Vision11 ऐप पे खेल रहे हो जहां पर आपको तीन बैटर ले सकते हो तो आप वहां पे इन्हें कंसिडर कर सकते हो। अजितेश की बात करें, अजितेश ने अच्छा किया है, चौबीस, सत्ताईस, चौवन, अड़तीस, एक सौ इकसठ, अट्ठाईस, प्लेयर अच्छा है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई आप कर सकते हैं। ईश्वरन की बात करें, पिछले कुछ मैचेस से जो है डिसेंट पॉइंट्स दे रहे हैं, मतलब कि यानी कि एक विकेट तक का पॉइंट आप समझ लो देख के चल रहे हैं, तो ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे। सोनू यादव इंपॉर्टेंट है, पॉइंट्स अच्छे हैं, इस सीजन अच्छा गया है, डिसेंट सीजन गया है, हेड टू हेड में एक मैच में विकेट नहीं मिला था, बट फिर भी कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग के लिए काफी अच्छी चॉइस ये खिलाड़ी रहने वाला है, क्योंकि ऑलराउंडर काफी ये अच्छा है। एन हरीश की बात करें, एन हरीश ने एक में पचास पॉइंट दिए, एक में छह पॉइंट दिए, एक में तिरालीस पॉइंट दिए। आ, अच्छा बॉलर है, बॉलिंग फर्स्ट करते हुए जो है ट्राई कर सकते हो, क्योंकि वैसे भी जो सामने की टीम है आ, रूबी ट्रिची, तो उनके जो है विकेट गिरने के चांसेस हैं, तो इस चीज का ध्यान रखना है। सूर्य प्रकाश है, सूर्य प्रकाश काफी अच्छा खिलाड़ी है, ठीक है, एक मैच में पचपन पॉइंट भी दिए, लेकिन ना ये यूजुअली ओपन करते थे, इस सीजन पता नहीं क्यों इन्हें इतने नीचे खिलाया जा रहा है, जिसकी वजह से रिस्क बनता है। बट ये खिलाड़ी ना ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, बाई चांस अगर इन्हें इस टॉप ऑर्डर में प्रमोट कर दिया गया, अगर ये प्रमोशन मिल जाए तो मुझे लगता है ये अच्छा कर जाएगा। पोइजा मोइजी है, सीजन काफी अच्छा गया है, इकतीस, तिरानवे, चार पांच, अट्ठानवे, अड़सठ, हेड टू हेड में एक मैच में जीरो विकेट, लेकिन ये भी डेथ बॉलर है। सो या, यहां पर अगर टीम की पहले बॉलिंग आती है, बॉलिंग अगर फर्स्ट आती है फिर तो मस्ट have pick रहेगी पोइजा मोइजी, उस केस में तो आप वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, ग्रैंड लीग में आप इसे कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो अगर इनकी टीम की पहले बॉलिंग आती है। सो एस मोहन प्रसाद ठीक ठाक रहा है सीजन, सैंतीस, तैतीस, दो, दो, दस, तिरानवे, हेड टू हेड में कुछ खास नहीं है, लेकिन बॉलिंग फर्स्ट करते हुए अगर रिस्क लेना चाहते हो तो लिए जा सकता है। संदीप वॉरियर, संदीप वॉरियर का सीजन बहुत डिसअपॉइंटेड रहा है, मतलब कि आईपीएल प्लेयर, लेकिन सीजन जो है काफी डिसअपॉइंटेड, सिर्फ एक मैच में जो है विकेट मिला है इन्हें, बाकी में विकेट नहीं मिला है, तो उसकी वजह से काफी रिस्की पिक बन जाते हैं। लेकिन प्लेयर क्योंकि अच्छा है, ऑलरेडी आईपीएल खेल चुका है, तो उसकी वजह से आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें, पोइजा मोइसी और सोनू यादव हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, अरुण कार्तिक, अजितेश, सोनू यादव और Poisa Moizi. Small league captain vice की बात करें तो सोनू यादव को कर सकते हो, यहाँ पर अरुण कार्तिक है, राजू और यहाँ पर फरेरियो। अब बात करते हैं यहाँ पर grand league captain vice captain की, सो पोइजा मोइजी को कर सकते हो, ए डेविडसन को कर सकते हो, इन दोनों को ये क्योंकि दोनों ही डेथ बॉलर हैं, तो अगर आप इनको डिसाइड कर रहे हो तो पहले अगर बॉलिंग आती है तो उसको कर सकते हैं। ए डेविडसन और के ऐश्वरन को आप ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में काफी ऑप्शंस हैं, यहाँ पर अरुण कार्तिक को लिया है, जी अदितेश को लिया है, मनी मारुति खेलते हुए नजर आए तो इनको ट्राई कर सकते हो। ईश्वरन को ग्रैंड लीग में टी सरन ओपन करते हैं, लेकिन सिलेक्शन दो परसेंट है, तो भाई ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई इनको कर लेना है। बैटिंग सेक्शन से बात करें तो गंगा राजू को लिया है, फरेरियो को लिया है। यहाँ पर जो है अगर आप खेल रहे हो Vision11 पे तो यहाँ पर जो है आप राजा गोपाल को ट्राई कर सकते हैं, या फिर जो है राजा गोपाल ही बेटर पिक है, या सूर्य प्रकाश को ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, सो यहां पर जो है मैंने सोनू यादव को रखा है इस, टी, इस टीम में, एंथनी दास को रख लिया है और गॉडसन को हमने इस टीम में रखा हुआ है। आप चाहें तो श्रीरंजन या फिर राजकुमार को भी ट्राई कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से, सो मैंने पोइजा मोइजी को लिया है, यहाँ पर जो है ईश्वरन को रखा हुआ है, डेविडसन जिनका सिलेक्शन सात परसेंट है, इस खिलाड़ी को मैंने अपनी टीम में रखा है। और यहाँ पर जो है हमने मोहन प्रसाद को अपनी टीम में रखा हुआ है। तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। इसमें एक से दो चेंज डेफिनेटली होंगे। सो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसके थ्रू ज्वाइन कर लेना है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। सो कैप्टन जो है मैंने सोनू यादव को किया है, वाइस कैप्टन मैंने अरुण कार्तिक को किया है। यहाँ पर गंगा राजू या फरेरियो को भी आप चाहें तो कैप्टन वाइस कैप्टन कर, सक, कर सकते हैं। तो ये रहेगी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी हैं। टीम वन की बात करें तो डी फरेरियो कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन जो है हमने सोनू यादव को इस टीम में किया हुआ है। टीम टू की अगर हम बात करें तो अरुण कार्तिक को कैप्टन करके गंगा राजू को हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है। तो ये बन जाती है टीम टू। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट चॉइस कैप्टन कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.